हेलो दोस्तों, आप सभी के साथ बात करेंगे यहाँ पर एक धमाकेदार ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में, जिसका इम्पैक्ट आप सभी को दोस्तों दो सेक्टर पर काफ़ी अच्छे से देखने को मिलेगा। एक तो देखिए आईटी एंड दूसरा है बैंकिंग सेक्टर। अगर आपके पास कोई आईटी का शेयर है या बैंक का यहाँ पर आपने शेयर ऑलरेडी खरीदा हो या खरीदना चाहते हैं तो आपके लिए बेस्ट यहाँ पर ये न्यूज़ साबित होने वाली है। तो क्या चीज़ें चल रही है, किस तरीके से आप कमाई कर सकते हैं ऐसे अनसर्टेनिटी वाले मार्केट में भी, वो भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं न्यूज़ के बारे में डिटेल्स। जैसे कि आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, जो यहाँ पर ग्लोबल मार्केट में जो भी यहाँ पर हमें एक्टिविटीज़ देखने को मिल रही है, तो दो सेक्टर पर सबसे ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। एक तो आईटी एंड दोस्तों दूसरा है बैंकिंग। एंड जो एफआईएस का भी जो स्टेक है, यानी कि जो एफआईएस इन्वेस्ट कर रहे हैं इस अपॉर्चुनिटी के अंदर, जो गिरावट देखने को मिलती है उसका फ़ायदा बहुत अच्छे से लिया जा रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, according to stock market expert in the current market slump, IT and banking stock are expected to give long term investing advantage. यहाँ पर बाइंग के बारे में कहा जा रहा है। एंड आपको मैं ये बताना भी चाहूँगा कि जो एफआईएस का फ्लो है, आप पढ़ सक पढ़ सकते हैं यहाँ पर। According to Yes Securities report, FIS inflow are returning to Indian market and best of FIS inflow are it to come with their positive shift for Indian equity in यहाँ पर 2022। एंड ख़ास कर कर जो बैंकिंग सेक्टर है, आईटी सेक्टर है, उन पर आप ज़्यादा नज़र रख सकते हैं। और कुछ ऐसे भी स्ट्रॉन्ग कंपनीज है जो आपको बेनिफिट दे सकते हैं, रिलायंस इंडस्ट्री, बैंकिंग के कुछ अलग स्टॉक्स। अभी आप बोलेंगे सर रिलायंस इंडस्ट्री क्यों? देखिए कितना भी वर्स्ट सिचुएशन रहने दो, एक तो रिटेलिंग का बिजनेस इनका चलेगा। अभी यहाँ पर आपको ये भी पता है कि जो रिचार्ज हम यहाँ पर कराते हैं इंटरनेट का, कॉलिंग का वगैरह, इसका बिजनेस टेलीकॉम का है, इसके पास ज़रूरत की चीज़ है, घर पर भी रहेंगे तो भी लोग यूज़ तो करेंगे ना। तो इसलिए कह रहा हूँ कि रिलायंस इंडस्ट्री पर भी आप नज़र रख सकते हैं। इसके पास दो एडवांटेज है, एक खाने पीने का बिजनेस भी इसके पास ही आ गया और दूसरा टेलीकॉम कंपनियों का भी है। अभी रिफाइनरी का वगैरह या पेट्रोल डीजल का जो भी हम देखते हैं वो बिजनेस है इसके पास ऑयल का, बट यहाँ पर लॉकडाउन भी रहा तो भी इनका बिजनेस सुपर है ना। सिचुएशन कैसे भी रहने दो, बट इनका बिजनेस तो चलेगा।
ये बात आप अंडरस्टैंडिंग कर कर चल सकते हैं। एंड आपको जैसे मैं बता रहा हूँ कि फाइनेंस सेक्टर बैंकिंग का खाने पीने के लिए तो लगेंगे लोगों को पैसे, ट्रांजैक्शन रहेंगे, सब चीज़ें चलेगी। एंड आईटी का तो वर्क फ्रॉम होम वगैरह और आईटी आप सभी जानते हैं कितना दिग्गज वेटेज रखता है। चाहे यहाँ पर आप देखेंगे इन्फ्लेशन से बहुत अच्छा करेक्शन आईटी सेक्टर में तो दिखाई देता है, बट इंडिया का आईटी सेक्टर और भी उतना कुछ गिरा नहीं है। चाहे तो आप कभी जाकर टीसीएस का शेयर देखिए, उतना कुछ यहाँ पर करेक्शन में नहीं है, ना इन्फोसिस का शेयर। कितने दिनों से तो मैं उसको ऑब्जर्व कर रहा हूँ कब गिरेगा बोलकर, बट उसके अंदर भी करेक्शन नहीं है। एंड आप ये चीज़ें अच्छे से ऑब्जर्व करेंगे तो कमाई कर पाएंगे और इसमें कोई डाउट नहीं है। मैं इसलिए तो आपको बता रहा हूँ कि आप जब भी कोई भी कंपनी में निवेश करेंगे या करना चाहते तो स्टडी कीजिए, बहुत अच्छे से आप पैसा कमा सकते हैं। अभी यहाँ पर जैसे आप happiest minds पर नज़र रख सकते हैं, बेस्ट स्टॉक है, इसमें भी अपॉर्चुनिटी है, कंपनी के अंदर यहाँ पर ग्रोथ के चांसेस है, तो नज़र रखिए और इसको आप जब चाहे तब खरीद सकते हैं। अभी आपके आगे मैंने कुछ आईटी के स्टॉक यहाँ पर निकाल कर रखे हैं। इसके अंदर एच सी एल टेक्नोलॉजी है। एच सी एल टेक्नोलॉजी भले ही अभी कोई अच्छा परफॉर्म नहीं किया हो, बहुत समय से हम देख रहे हैं इसके अंदर अप्स एंड डाउन ज़्यादा चल रहे हैं। टी सी एस वगैरह महंगा है तो आपको लगता है नहीं खरीदना चाहिए, दूसरा आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं कहूँगा आप यहाँ पर महिंद्रा एंड महिंद्रा जो यहाँ पर ग्रुप के कुछ जो भी स्टॉक है महिंद्रा ग्रुप के, यहाँ पर हम महिंद्रा टेक नाम से जो जानते हैं, उसके अंदर स्ट्रेंथ अच्छी है। एम्फेसिस है, एल टी टी एस है, विप्रो है, एल टी आई वो भी है कंपनी, इन्फोसिस है, या यहाँ पर बिरला सॉफ्ट, के पी आई टी टेक्नोलॉजी, ऐसे बहुत से स्टॉक है। स्मॉल कैप के ऊपर नज़र रखिए, बहुत अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। अभी यहाँ पर आप बोलेंगे सर इतने सारे स्टॉक है, हाँ बिल्कुल बहुत से स्टॉक है, बट आपको जो सही लगता है और आपको नहीं भी लगता हो तो मुझे पूछिए, मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा। कंपनी की जानकारी देखिए, उसके बाद निवेश कीजिए। ऐसा ही यहाँ पर निवेश नहीं करना है, हमें पैसा बनाना है, यहाँ पर हमें टाइम वेस्ट नहीं करना। तो हमें यहाँ पर ऐसे ही जगहों पर पैसा लगाना है जहाँ से हमें आउटपुट निकल कर आ सके। कोटक महिंद्रा बैंक है, बैंकिंग सेक्टर में तो आप जानते हैं कि H D F C bank, Axis bank, I C I C I bank. मैं कहूँगा कि आप चाहते हो कि हज़ार रुपये के नीचे का कोई शेयर बैंकिंग का खरीदना, वो भी अच्छा, जो आप ज़िंदगी भर के लिए कंटिन्यू कर सके, तो आई सी आई सी आई बैंक है। और उसी के साथ एस बी आई भी है, और यहाँ पर I D F C first bank छोटा शेयर या I D B I bank, ये दो मैं तो कहूँगा कि आप छोटा शेयर खरीदना चाहते हैं तो फर्स्ट प्रायोरिटी यहाँ पर आप देख सकते हैं I D F C first bank को, एंड सेकंड छोटे शेयर के अंदर I D B I bank को। बस बाकी के ज़्यादा बैंक के अंदर आप इंटरेस्ट मत दिखाना छोटे शेयर्स के अंदर, क्योंकि उनके फंडामेंटल उतने ज़्यादा सपोर्ट नहीं करते हैं। फेडरल रिजर्व सॉरी यहाँ पर फेडरल जो बैंक है वो भी अच्छी है, एंड उसी के साथ ए यू बैंक भी, ये भी ठीक ही है, तो आप नज़र रख सकते हैं। इनके अंदर जो इम्प्रूवमेंट के चांसेस अच्छे हैं। तो ये बैंकिंग के और कुछ आईटी के स्टॉक्स अपने रडार पर रखकर चलिए। आने वाला समय कैसा भी रहो, बट जो कमाई के लिए कुछ सेक्टर्स है वो बने रहेंगे, इसमें कोई डाउट नहीं। आपको बताना चाहूँगा कि बहुत से एनालिसिस, बहुत से यहाँ पर रिसर्च ब्रोकरेज फर्म भी एंड आप खुद भी समझ सकते हैं कि क्या इन सेक्टर से आप कमाई कर सकते हैं क्या। तो आपका भी यहाँ पर क्वेश्चन यस हो, यानी कि आपके क्वेश्चन का आंसर यस हो, सॉरी, तो आप यहाँ पर बता सकते हैं कि दो सेक्टर चले गए नहीं। तो कमेंट में बताना। Thank you so much.